राजस्थान में सात सीटों पर चाहे विधानसभा उपचुनाव हुए हैं, लेकिन इन उपचुनावों से ज्यादा चर्चा में सिर्फ एक व्यक्ति रहा है जिसका नाम है Naresh Meena. देवली उनियारा से निर्दलीय के रूप में ताल ठोकने वाले Naresh Meena ने कुछ ऐसा किया कि पूरी भारत की नजरें उन पर टिक गई। समरावता के अंदर एक पोलिंग बूथ पर मतदान का बहिष्कार हुआ। Naresh Meena ने वहां पर धरना भी दिया, लेकिन एसडीएम अमित चौधरी के द्वारा कुछ ग्रामीणों को दबाव में डालकर वोटिंग करवाई गई, जिसके बाद Naresh Meena ने अपना आपा खो दिया और एसडीएम के थप्पड़ जड़ दिया। इस थप्पड़ की गूंज ऐसी सुनाई दी कि पूरा टोंक इसमें झुलस गया। देवली उनियारा में तेरह नवंबर की रात जो कुछ हुआ उसको पूरे देश ने देखा। चौदह नवंबर को Naresh Meena को पुलिस ने हिरासत में लिया और उसके बाद कोर्ट में पेश करने के बाद उनको चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भी भेज दिया गया। Naresh Meena को लेकर पूरे प्रदेश में एक जन आंदोलन सा शुरू हो गया। जगह-जगह रैलियां निकाली गई, धरने दिए गए, Naresh Meena की रिहाई की मांग की गई। तो hanumanbeniwal ने Naresh Meena का समर्थन करते हुए ये कहा कि जो काम मैं करना चाहता था वो Naresh Meena ने कर दिया, एसडीएम के तो तीन चार थप्पड़ और पड़नी चाहिए। कुछ लोग Naresh Meena के समर्थन में नजर आए तो कुछ लोगों ने दबी जुबान में ये तक कहा कि Naresh Meena ने जो का किया वो सही किया, तो कुछ लोगों ने सरकारी अधिकारी पर हाथ उठाने को गलत ठहराया। हालांकि बीजेपी की ओर से इसको लेकर कोई बयान नहीं आया था, लेकिन जब बयान आया तो ऐसा आया कि Naresh Meena के समर्थकों में अब चिंता घर कर चुकी है। बीते दिन उपचुनावों का परिणाम आया, बीजेपी ने उपचुनावों की सात में से पांच सीटों पर परचम लहराया और उनके प्रदेश प्रभारी राधा मोहन अग्रवाल बीजेपी कार्यालय पहुंचे। बीजेपी कार्यालय पहुंचने के साथ ही राधा मोहन ने तेवर दिखाए। उन्होंने Naresh Meena को लंपट की उपाधि देते हुए कहा कि हमारे सब्र का इम्तिहान है, वो एक लंपट किस्म के प्रत्याशी, जो निर्दलीय प्रत्याशी हैं, उसने लिया है। इसके साथ ही उन्होंने सीएम भजनलाल से भी कुछ कहा। सबसे पहले हम राधा मोहन का वो बयान आपको सुनाते हैं जिसमें वो तेवर दिखाते हुए नजर आ रहे हैं।
देवली उनियारा हम लोग उन्नीस हजार से आ रहे थे। एक लंपट किस्म का निर्दलीय विधायक और माननीय मुख्यमंत्री से मैं आग्रह करूंगा, आपकी पहचान कानून और व्यवस्था की रचना के लिए हुई है और कानून के अब तक मैं यही कहता था कि राजस्थान में चुनाव आचार संहिता लगी हुई है, इसलिए मैं बोलूंगा नहीं। अब चुनाव आचार संहिता हट चुकी है। कानून के साथ जो खिलवाड़ करेगा वो कोई भी व्यक्ति होगा, हम उसे बताएँगे कि कानून उसके साथ क्या व्यवहार करता है। और हमने ऐतिहासिक विजय प्राप्त की है, उन्नीस हजार की हार को पलट करके हमने तैंतालीस हजार की जीत में बदल दिया है।
आपने सुना कि राधा मोहन अग्रवाल साफ तौर पर चेतावनी देते हुए नजर आए कि जो कानून हाथ में लेगा उसका क्या हश्र होगा। ऐसे में जो कयास ये लगाए जा रहे थे कि Naresh Meena बाहर आएँगे, तो प्रभारी के बयान के बाद कहीं ना कहीं राजनीतिक गलियारों में अब चर्चाएँ तेज हैं कि क्या Naresh Meena जेल के बाहर आने का सपना पूरा होगा। क्योंकि Naresh Meena की अगर बात की जाए तो समरावता में जो घटना हुई थी उसमें पुलिस ने चार कठोर धाराओं में Naresh Meena के खिलाफ मामले बनाए हैं। उनमें से दो धाराओं के अंदर उनको कोर्ट में पेश किया गया, जहाँ से चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में उनको भेज दिया गया। तो वहीं अब ये न्यायिक हिरासत पूरी होने के बाद दो अन्य धाराओं में एक बार फिर से Naresh Meena को कोर्ट में पेश किया जाएगा और न्यायिक हिरासत की मांग की जाएगी। इसके साथ ही Naresh Meena के पूर्व में किए गए तेईस और मामलों को भी पुलिस ने निकाल लिया है और उनका भी एक पुलिंदा तैयार कर लिया है। ऐसे में Naresh Meena ने देवली उनियारा से निर्दलीय के रूप में साठ हजार मत लेके एक इतिहास तो रचा है, लेकिन बीजेपी जिस हिसाब से तेवर दिखा रही है उससे अब ये साफ हो गया है कि Naresh Meena जल्द ही जेल से बाहर आते हुए नजर नहीं आएँगे। आप देखते रहिए TheNagariMedia, मैं हूँ ललित वर्मा।